नमस्कार, आज हम एक परिचर्चा लेकर यहाँ उपस्थित हुए हैं और समसामयिक विषय है कोविड 19 वैक्सीनेशन है क्यों ज़रूरी। और इस परिचर्चा में शामिल होने के लिए हमारे साथ में उपस्थित हैं डॉक्टर परमिंदर सिरोही, अधीक्षक पीबीएम अस्पताल Bikaner, doctor Sanjay Kochar senior professor medicine और doctor PD Tanwar senior physician PBM hospital Bikaner. तो श्रोताओं, आज हम चर्चा करेंगे कोविड 19 वैक्सीनेशन के बारे में और इस परिचर्चा में आगे बढ़ते हुए मैं मेरा परिचय दे दूं। मैं doctor Naval Gupta, principal CMO और पीबीएम हॉस्पिटल में कोविड वैक्सीनेशन देख रहे हैं। तो आज की चर्चा में हम वैक्सीनेशन के बारे में सभी जानकारियां श्रोताओं को उपलब्ध करवाएंगे। तो मैं सबसे पहले जानना चाहूँगा डॉक्टर सिरोही जी से कि कोविड वैक्सीनेशन क्या है।
धन्यवाद नवल जी। मैं डॉक्टर परमेंद्र सिरोही, श्रोताओं को बहुत बहुत नमस्कार। मैं सभी श्रोताओं को बताना चाहूँगा कि हमारे देश में, विदेश में, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सभी जगह आपने सुना होगा कि कोरोना नाम की बीमारी फैल रही है और जिसकी कि अब दूसरी लहर भी शुरू हो चुकी है। तो इस बीमारी से बचने के लिए वैज्ञानिकों ने एक वैक्सीन बनाया है जिसको कि सभी व्यक्तियों को लगाया जा रहा है। अभी सरकार के जो गाइडलाइंस हैं उसके अकॉर्डिंग 60 साल से वृद्ध जो व्यक्ति हैं उन सभी को लगाया जा रहा है। इसके अलावा 45 वर्ष से जो अधिक आयु के लोग हैं जिनको कोई रोग से ग्रसित हैं, डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर आदि, उन सभी को ये वैक्सीन लगाई जा रही है। तो ये जो COVID 19 VACCINATION है ये इस कोविड बीमारी से बचने के लिए, इस महामारी से सभी को बचाने के लिए ये वैक्सीन कराया जा रहा है। और इसीलिए आप समझ सकते हैं कि कितने लोगों को ये बीमारी हो रही है, कितने लोग इस रोग से ग्रसित हो रहे हैं, कितनी उनकी दशा खराब है। इसके अलावा बहुत से व्यक्ति ऐसे भी हैं जो कि किस्मत वाले नहीं थे और उनके अकाल मृत्यु का ग्रास हुए। तो इस सबसे बचाने के लिए ये वैक्सीन बनाई गई है और ये हमारे सबके लिए बहुत ही ज़रूरी है।
तो जैसा आपने सुना कि कोविड 19 जो बीमारी है, चूँकि पिछला साल कोविड 19 में बीता बहुत बुरा वक्त था, लॉकडाउन की नौबत भी आई, सभी आर्थिक गतिविधियां, सामाजिक कार्यक्रम को हमें रोकना पड़ा। तो इन सब के बीच में हमें सबसे ज़्यादा उम्मीद थी वो वैक्सीनेशन या टीकाकरण से थी कि कब टीका आएगा और कब हम लगवाएंगे, और वो टीका अब हमारे साथ में उपलब्ध है। और चूंकि ये बीमारी बिल्कुल नई है और नई बीमारी का इलाज ज़्यादा उपलब्ध नहीं होता है, तो टीकाकरण ही उसका बचाव होता है। तो डॉक्टर संजय कोचर जी से हम जानना चाहेंगे कि वैक्सीनेशन ज़रूरी क्यों है।
धन्यवाद नवल जी। बहुत ही सही सवाल ये है कि वैक्सीनेशन आखिर हम लगाएं क्यों। जैसा कि विदित है, बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिनके लिए वैक्सीनेशन उपलब्ध हैं। उनमें से हम देख चुके हैं पोलियो और चेचक, दो ऐसी बीमारियां हैं जो इस वैक्सीन के कारण उन्मूलन हो चुकी हैं। हालांकि कोविड के लिए ये नहीं कहा जा सकता कि इसके कारण इसका उन्मूलन हो जाएगा, लेकिन कोविड वैक्सीनेशन लगाने से कोविड बीमारी होने की संभावनाएं अत्यंत न्यून हो जाएगी और अगर उसके बावजूद किसी को होता है तो उसके लक्षण इतने कम होंगे कि वो व्यक्ति के लिए घातक कभी भी नहीं होगा। अभी हमने देखा भारतवर्ष में करीब करीब एक करोड़ से अधिक लोग ग्रसित हो चुके हैं और उनमें से करीब करीब एक लाख से ज़्यादा मृत्यु हो चुकी है। अगर हम इस मृत्यु को रोकना चाहते हैं तो वैक्सीनेशन लगाना बहुत ज़रूरी है। हो सकता है कि इन्फेक्शन का स्प्रेड बहुत ज़्यादा नहीं रुके, लेकिन जितना है उससे बहुत ज़्यादा रुकेगा। लेकिन ये बात तय है कि अगर आपने वैक्सीन लगा रखा है, आपकी इम्यूनिटी डेवलप हो चुकी है, तो आपकी मृत्यु होने की संभावनाएं बहुत बहुत कम हो जाएगी। और इसीलिए सबके लिए ज़रूरी है कि जब भी उपलब्ध हो आपकी एज ग्रुप के अनुसार, तब वैक्सीनेशन ज़रूर लगवाएं, यही आपको भविष्य में बचा सकता है। दूसरा, अगर आप सोचते हैं देश विदेश दूसरे प्रांतों में जाना, पक्का पक्का कुछ समय बाद ये होगा कि आपको ट्रैवल करनी है तो हो सकता है कि वैक्सीनेशन के लिए सर्टिफिकेट मांगा जाए। वो भी एक अच्छी चीज़ है कि उस सर्टिफिकेट और उस समय के जो परेशानियां होए या आपको जाने के बाद चौदह दिन क्वारंटाइन होए, उससे बचना हो तो भी वैक्सीनेशन की आवश्यकता होएगी। इसलिए मैं सबसे आग्रह करूंगा कि वो वैक्सीनेशन अवश्य कराएं।
मैं इसमें ऐड करना चाहूँगा, जिन जिन देशों में वैक्सीनेशन को बहुत अच्छे से लिया गया और 50 से 60 परसेंट जनसंख्या को वैक्सीनेटेड कर दिया गया, वहाँ पे सेकेंड वेव में बहुत कम केसेस हुए हैं और मृत्यु दर भी वहाँ बहुत ज़्यादा कम रही है। तो आप अपने आप समझ सकते हैं इस बात को कि कितना ज़्यादा ज़रूरी है वैक्सीनेशन।
जी बिल्कुल, तो श्रोताओं को ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी कि हमारे दो विशेषज्ञ ये बता रहे हैं कि टीकाकरण क्यों ज़रूरी है। जैसा DOCTOR SANJAY KOCHAR ने बताया कि मृत्यु का खतरा बिल्कुल नगण्य हो जाएगा, गंभीर अवस्था में बीमारी नहीं पहुंचेगी। अगर आपको विदेश यात्रा करनी है और वहाँ पे क्वारंटाइन नहीं होना है तब भी आपको वैक्सीनेशन करवाना है। तो वैक्सीनेशन न सिर्फ उस व्यक्ति विशेष के लिए बल्कि पूरे आम जनता के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हर्ड इम्यूनिटी जब बन जाएगी, जैसा DOCTOR SIROHI जी ने बताया कि अगर 60% लोग के शरीर में एंटीबॉडीज़ बन जाएं, चाहे वो वैक्सीन से बने चाहे बीमारी से बने, तो वो कम्युनिटी उस बीमारी से बच सकती है। तो हर्ड इम्यूनिटी बनाने के लिए, लोगों को बचाने के लिए और उस व्यक्ति विशेष की जान के खतरे को बिल्कुल नगण्य करने के लिए ये टीकाकरण ज़रूरी है। तो बहुत अच्छी जानकारी हमें उपलब्ध हुई है। तो मैं DOCTOR पी डी तंवर साहब से ये पूछना चाहूँगा कि वैक्सीनेशन कौन करवा सकता है और ये कब होता है?
अभी भारत सरकार ने 45 साल से 60 साल के उन व्यक्तियों को जिनके 20 तरह की बीमारियां हैं, जो हाई रिस्क है, जिनके जान का ज़्यादा खतरा है कोरोना के कारण, उन सब के लिए वैक्सीनेशन उपलब्ध करवा रखा है। सरकारी अस्पताल में ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। लगभग संडे को छोड़ के प्रतिदिन 9 बजे से 5 बजे तक हर सरकारी डिस्पेंसरी में ये हो रहा है। कुछ प्राइवेट अस्पताल में भी ये चालू है, जो, जो जिसमें ढाई सौ रुपये की लागत आती है। 60 साल से ऊंची उम्र का कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति वहाँ जाके संडे को छोड़ के प्रतिदिन 9 बजे से 5 बजे तक ये टीका लगवा सकते हैं।
तो जैसा कि जानकारी मिली है, 60 साल से अधिक उम्र का कोई भी व्यक्ति, चाहे उन्हें बीमारी है या नहीं है, और 45 साल से उनसठ साल के वे व्यक्ति जिन्हें अभी बीमारी है, लेकिन सरकार ने एक नई जो अपने गाइडलाइन जारी की उसमें यह है कि एक अप्रैल जो आने वाली है उससे 45 साल से बड़े सभी व्यक्तियों को, चाहे बीमार हैं या नहीं है, उन्हें कोविड वैक्सीनेशन के लिए एलिजिबल माना है। तो 45 साल से बड़े सभी व्यक्ति एक अप्रैल के पश्चात और 60 साल से बड़े अभी वर्तमान में लगा सकते हैं, जैसा डॉक्टर तंवर ने बताया। सभी सरकार जी।
मैं और ऐड करना चाहूँगा इसमें नवल जी, इसके अलावा जो हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, जैसे कि डॉक्टर, नर्सिंग स्टाफ, हॉस्पिटल में कर्मचारी काम करने वाले और फ्रंट लाइन वर्कर्स जैसे कि पुलिस वाले, रेवेन्यू वाले और नगर निगम के कर्मचारी, इन लोगों को भी गवर्नमेंट ने हाई रिस्क मांगना है, तो इनको भी चाहे वो किसी भी आयु वर्ग के हैं, इनको भी अलाउ किया है वैक्सीन लगवाने के लिए।
जी। जी जी जी।
और इनमें से काफ़ी संख्या में लोगों को वैक्सीन लग भी चुका है, कुछ लोगों को दो दो डोज भी लग चुकी है।
जी बिल्कुल, तो जैसा आपने बताया कि बहुत सारे लोगों को तो सेकंड डोज भी जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं या हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, क्योंकि ये लोग अधिक खतरे में रहते हैं, क्योंकि इन्होंने कोविड जो रोगियों की सेवा की है, आने वाले समय में अगर फिर से वापस बढ़ते हैं तो वहाँ पे कोविड अस्पताल में ड्यूटी लगेगी, तो वो कोविड ड्यूटी में जब वो काम करेंगे तो वो खुद अधिक खतरे पे रहते हैं, तो उनका वैक्सीनेशन सरकार ने प्राथमिकता पे किया है। अब हाई रिस्क ग्रुप जो ये एज वाला था उसको भी सरकार ने द्वितीय प्राथमिकता पे लिया है। डॉक्टर कोचर भी कुछ कहना चाह रहे हैं।
नवल जी, एक और जो चीज़ है कि व्यक्ति को ये कई बार दुविधा होती है कि कहाँ लगा सकता हूँ और कब लगा सकता हूँ।
जी।
इसके लिए अगर वो अपने नाम का रजिस्ट्रेशन करे आरोग्य सेतु या कोविन ऐप पे, तो जैसे ही रजिस्ट्रेशन करेगा उसमें स्टेट, सिटी इसके बारे में पूछा जाता है।
जी जी।
जैसे ही उसकी देगा उस दिन आगे उपलब्ध कहाँ कहाँ सेंटर पे वैक्सीनेशन हो रहा है उसकी लिस्ट आ जाती है। वो उसमें से चूज कर सकता है कि उसके आसपास कौन सा सेंटर है और वहाँ जाके कोविड वैक्सीनेशन करवा सकता है।
जी, तो मतलब व्यक्ति खुद भी चाह सकता है, अपनी इच्छा से जहाँ लगवाना चाहे वहाँ जा सकता है, और अगर वो सेल्फ रजिस्ट्रेशन खुद नहीं कर पाए तो ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन करवा के किसी भी नज़दीकी सरकारी अस्पताल में वो लगवा सकता है।
बिल्कुल, पर
सरकारी अस्पताल में जैसे अपने पीबीएम अस्पताल में, जेरेटिक हॉस्पिटल में लग रहा है, सोलह नंबर रूम में लग रहा है, सैटेलाइट हॉस्पिटल में भी लग रहा है, गंगा शहर में लग रहा है, सारी सारे जितने भी डिस्पेंसरीज है शहरी, प्लस हमारे ग्रामीण क्षेत्र में जितने भी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं या प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हैं, और उसके आगे भी जा कर के उप स्वास्थ्य केंद्र पर भी ये लग रहा है, ताकि रोगी को कहीं दूर ना जाना पड़े, लाभान्वित को ज़्यादा दूरी तय नहीं करनी पड़े, उसके घर के नज़दीक वो टीका लगे तो उसके लिए बेहतर रहता है।
गंगा शहर डिस्पेंसरी है,
जी।
वो ऐप में अगर देख लेना तो उसको पूछने जाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। हो सकता है कि आज उसके पास वाली जगह के जो सामुदायिक भवन में ही टीका लग रहा हो और उसको पता चल जाए तो वहाँ जाके लगवा ले।
जी जी। जी बिल्कुल। जी जी, तो अब ये ये
तो ऐप से एक फ़ायदा हो सकता है कि ट्रैवल कम करना पड़े, पूछना जाना नहीं पड़े।
बिल्कुल, वो क्योंकि बुजुर्गों को ज़्यादा ट्रैवल नहीं करना पड़े और वो आराम से अपने नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र पर टीका लगा लें, ये व्यवस्था सरकार ने की है। अब एक सवाल ये आता है कि टीका कितनी डोज लगती है, वो कब कब लगती है, इस बारे में डॉक्टर सिरोही जी कुछ बताएं।
टीके के लिए जो निर्धारित है, दो डोज हमको लगवाना ज़रूरी है।
पहले जो डोज लगा रहे थे वो ए फ़र्स्ट डोज जो है वो उसके दूसरी डोज जो है चार हफ़्ते बाद लगा रहे थे। लेकिन अभी सरकार ने इन गाइडलाइंस में थोड़ा सा चेंज किया है। अभी यह है कि चार से लेकर आठ हफ़्ते तक के बीच में दूसरी डोज लगवा सकते हैं। तो पहली डोज आपको लगवानी है आ, वो आप जैसे अभी हमने बताया जो जो एलिजिबल लोग हैं वो सब अपने कोविन ऐप पे अपने रजिस्टर करा के और जो नहीं रजिस्टर करा पाए वो सीधा जाके सेंटर पे भी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। वहाँ जाके रजिस्ट्रेशन करा के अपने पहली डोज लगवाएँ और उसके चार से आठ हफ़्ते के भीतर दूसरी डोज लगेगी। तो ये आपको डोज लगवानी है। इसमें थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर कोई गर्भवती माता है तो उसके अभी हम नहीं लगा रहे हैं। इस बात का अपने को विशेष ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति को कुत्ता काटा है और वो रेबीज़ के वैक्सीन लगवा रहा है तो उसको भी ये वैक्सीन अभी नहीं लगवानी है। इन दो बातों का थोड़ा ध्यान रखना है।
जी, तो गर्भवती महिलाएँ और धात्री महिलाएँ जो अपने छोटे बच्चे को दूध पिला रही है, उन महिलाओं को सावधानी के तरीके से अभी उनको वैक्सीनेशन में नहीं रखा गया है और कुछ दूसरा वैक्सीन अगर साइमल्टेनियसली चल रहा है तो उसको भी कोविड वैक्सीन नहीं लगाना। डॉक्टर पी डी तंवर, आप इसमें कुछ कहना चाहेंगे?
एक्चुअली दूसरी डोज लगने के लगभग चौदह दिन बाद में एंटीबॉडी प्रोटेक्टिव लेवल आता है, तो दूसरी डोज के पंद्रह दिन तक हमें जो सावधानियाँ, जो यूनिवर्सल सावधानियाँ जो बरतनी है वो बरतनी ही है। उसमें मास्क लगाना, हाथ धोना, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना, ये इन इनको भी चालू रखना है, इनमें कोई कोताही नहीं बरतनी है।
जी बिल्कुल, बहुत ही अच्छी जानकारी उपलब्ध करवाई है कि टीका लगाने के बाद में व्यक्ति यह ना समझे कि मैं बिल्कुल सुरक्षित हो गया हूँ। टीका लगने की दूसरी डोज के चौदह दिन बाद में ब्लड में एंटीबॉडीज़ बनेंगी, लेकिन चूँकि कोरोना अभी फैल रहा है इसलिए उसको वैक्सीनेशन के बावजूद भी हाथ धोते रहना है, मास्क लगाना है, सामाजिक दूरी की पालना करनी है। तो जो कोविड का प्रोटोकॉल पहले से हम जो पालना करते आए हैं उसे हमें अभी भी जारी रखना है। वैक्सीनेशन के बाद में ये नहीं समझना है, हमें लापरवाह नहीं होना है। डॉक्टर कोचर, इसमें कुछ आप कहना चाहेंगे?
मैं ये कह रहा था कि चौदह दिन दूसरी डोज के निकलने के बाद में भी हमें लापरवाह नहीं होना है।
जी।
हमें ये जो सावधानियाँ हैं ये तो जब तक कोविड फैल रहा है, बहुत अच्छा कंट्रोल नहीं होता है, तब तक रखना ही है। ये न केवल हमें कोविड से बचाती है बल्कि बहुत सी दूसरी बीमारियों से भी बचाती है।
जी।
इसका एक उदाहरण दूं मैं, पिछले साल भारतवर्ष में ही नहीं पूरी दुनिया में टीबी के मरीजों की संख्या में बहुत कमी आई है और उसका मुख्य कारण सैनिटाइजेशन और मास्क पहनना है।
जी।
तो अगर हम इसका ध्यान रखेंगे तो आगे हम खाली कोविड ही नहीं दूसरी बीमारियों से भी बच सकते हैं। तो मैं तो यही कहूँगा कि हमें मास्क पहनना तो चालू ही रखना है, चाहे हम वैक्सीनेट हो गए हैं।
जी जी बिल्कुल, जैसा डॉक्टर कोचर ने इसमें बहुत अच्छी जानकारी उपलब्ध करवाई है कि हमारे वैक्सीनेशन से पहले हमारी स्थिति बहुत ख़राब थी, तो जो वैक्सीनेशन के बाद में स्थितियाँ ज़रूर बदलेंगी, लेकिन हमें सावधानियाँ नहीं छोड़नी है, लापरवाह नहीं बनना है। हमें मास्किंग, डिस्टेंसिंग और हैंड हाइजीन पे ध्यान ज़रूर देना है, न सिर्फ कोरोना के लिए बल्कि जो ऐसी गंभीर बीमारियाँ पहले आई है, जैसे स्वाइन फ्लू ले लें, टीबी ले लें, और हाथ की सफाई तो हमारे पूर्वज भी बता के गए हैं कि हाथों से ही बीमारियाँ हमारे शरीर में प्रवेश ज़्यादातर करती हैं। तो अगर हमने हाथों को साफ रखा तो न सिर्फ पेट के कीड़े, उल्टी, दस्त, हैजा, पीलिया, टाइफॉइड ऐसी अनेकों बीमारियों से हम बच सकते हैं। और निसंदेह पिछले कुछ समय में जब हमने इन सावधानियों की पालना की है तो न सिर्फ कोरोना बल्कि और दूसरी ऐसी जो हाथों से या मुंह से खांसने छींकने से फैलती है, उन बीमारियों पे हमने काफ़ी प्रभावी नियंत्रण किया है।
बिल्कुल।
रोगियों की संख्या में और मृत्यु की संख्या में काफ़ी कमी देखी गई है। तो अब हम ये जानना चाहेंगे कि वैक्सीनेशन के लिए जब कोई व्यक्ति, लाभान्वित व्यक्ति अगर कहीं जाता है अस्पताल में, तो उसे क्या डॉक्यूमेंट लेके जाने चाहिए ताकि उसे कोई समस्या नहीं है? डॉक्टर तंवर इसका जवाब दें।
वैक्सीनेशन के लिए उस व्यक्ति को केवल केवल अपना आधार कार्ड लेके वैक्सीनेशन सेंटर पे जाना है। अगर वो प्री रजिस्टर्ड नहीं है तो वो रजिस्टर्ड है तो केवल उनको अपने टेलीफोन नंबर याद होने चाहिए, इसके सिवा कुछ भी नहीं चाहिए। अगर वो रजिस्टर्ड नहीं है तो आधार नंबर और अपना टेलीफोन नंबर, दो चीज़ लेके पहुँचे, इसके सिवा कुछ भी नहीं चाहिए। जो ऐप है वो बहुत यूज़र फ्रेंडली है, एक डेढ़ दो मिनट में रजिस्ट्रेशन हो जाता है, टीका लग जाता है, तो कोई बहुत डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं है इसमें।
तो जैसा आपने बताया है कि आधार कार्ड की कॉपी ले जाएं या मोबाइल में उसकी सॉफ्ट कॉपी हो तब भी चलेगा, कोई हार्ड कॉपी की आवश्यकता नहीं है। और अगर किसी के पास में आधार कार्ड ना हो तो?
तो वो जो बारह आईडी, फ़ोटो आईडी हैं, उनमें से कुछ भी लें, चाहे पैन नंबर हो, वो बैंक अकाउंट हो, वो ड्राइविंग लाइसेंस हो, वो कोई और किसी चीज़ का लाइसेंस हो, अगर बारह जो भारत सरकार
जी, मतलब जैसा कि व्यक्ति की पहचान जिससे भी सिद्ध हो जाए,
भारत भारत सरकार द्वारा
जिसो
तो हमारे जो कॉमन डॉक्यूमेंट्स उसमें एक आधार होता है, पैन कार्ड होता है, ड्राइविंग लाइसेंस होता है, बैंक की पासबुक होती है, या अगर कोई विभाग में काम कर रहा है तो विभागीय आईडी भी हो सकती है।
बैंक होता है।
तो वो आईडी की कॉपी, चाहे वो सॉफ्ट कॉपी हो, हार्ड कॉपी हो, मोबाइल में हो, और अपना एक मोबाइल नंबर। और जैसा कि हमें बताया गया है कि एक मोबाइल नंबर पे चार लोगों का रजिस्ट्रेशन हो सकता है, तो अगर किसी के पास में मोबाइल नहीं भी है तो वो अपने किसी परिचित के मोबाइल नंबर पे भी रजिस्टर कर सकता है। एक मोबाइल पे चार हो सकते हैं।
चार।
तो ये अच्छी जानकारी आपने उपलब्ध कराई। तो जिन लोगों को भी वैक्सीनेशन करवाना है वो अपना कोई एक पहचान पत्र की कॉपी और अपना मोबाइल नंबर लेकर के आराम से अपने नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र पर जाकर टीका लगवा सकते हैं। जी सर।
मैं और ये कहना चाहूँगा कि कोई भी व्यक्ति कहीं भी जाके वैक्सीन लगवा सकता है। ऐसा नहीं है कि कोई जयपुर का व्यक्ति अगर Bikaner आया हुआ है और वो सोचता है कि मैं वैक्सीन लगवाऊँ तो उसके लिए कोई मना नहीं है। हालांकि बेहतर यही है कि वो अपने पास के सेंटर पर लगवाए, लेकिन अब आप देख रहे हैं कि दूसरी वेव आ रही है और जो लोग जितना जल्दी अपने वैक्सीन लगवा लें, जो भी एलिजिबल लोग हैं, उतना बेहतर है।
जी।
तो इसमें अगर आप दूसरी जगह कहीं भी हैं तो वहाँ भी आप, आप पास के जो सेंटर है वहाँ जाके अपना लगवा सकते
जी बिल्कुल, आपने एक अच्छी जानकारी बताई कि कोई भी व्यक्ति जहाँ भी अभी वो उपस्थित है वहाँ भी टीका लगा सकता है। मतलब अब ये व्यवस्था पूरे भारतवर्ष में कहीं भी है। अगर मान लो राजस्थान के व्यक्ति मध्य प्रदेश में लगवाए या महाराष्ट्र का व्यक्ति केरल में लगवाए, तब ये सुविधा है। सिर्फ आपको अपना आईडी और एक पेन मोबाइल नंबर बताना है। और अगर फर्स्ट डोज भी आपने कहीं दूसरे राज्य या ज़िले में ली है तो आप सेकंड डोज भी कहीं भी ले सकते हैं, उसमें ऑलरेडी रजिस्टर्ड होता है। ये पूरे भारत के लिए कोविन सॉफ्टवेयर एक कॉमन प्लेटफॉर्म है, तो वहाँ पे वो रजिस्ट्रेशन के सहायता से वो दूसरा टीका भी कहीं भी लगवा सकता है। तो ये एक बहुत अच्छी सुविधा सरकार ने उपलब्ध करवाई है कि अगर कोई यात्रा में भी है या बाहर किसी प्रवास में है या नौकरी कहीं और है तो वो दूसरा टीका वहाँ लगा सकते हैं। डॉक्टर तंवर कुछ कहना चाहेंगे?
हाँ नवल जी, मैं यही बताना चाह रहा था कि बहुत से लोग आते हैं, वो कहते हैं हमें बीस दिन बाद में या महीने बाद में दूसरी जगह जाना है, इसलिए हम नहीं लगाते क्योंकि उस वक्त हम दोबारा आ नहीं पाएंगे। अब जो व्यवस्था आपने बताई कि वो यहाँ लगा के दूसरा टीका हिंदुस्तान के किसी भी जगह, केवल उसको अपना टेलीफोन नंबर बताना है, उसको आधार भी नहीं दिखाना, केवल उसको अपना टेलीफोन नंबर बताना है, ये बताना है कि मेरी पहले डोज कहाँ लगी, वहाँ वो वो स्टेट और वो ज़िला डाल के वो हिंदुस्तान के किसी भी शहर में लगवा सकता है।
जी बिल्कुल। तो अब डॉक्टर कोचर साहब आप ये बताएंगे कि क्योंकि कुछ लोगों के मन में कुछ भ्रांतियां हैं, क्या होता है कि घर की मुर्गी दाल बराबर समझ करके लोग ये कहते हैं तो भारत में बनी हुई वैक्सीन है तो ये इफेक्टिव होगी या नहीं होगी, तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? आप विशेषज्ञ हैं मेडिसिन की, आपने कोरोना काल में बहुत कोरोना के मरीज़ भी देखे हैं और हमारे आंखों के सामने वो मंजर भी देखा है जो बहुत भयावह था, उसकी पुनरावृत्ति ना हो। तो लोगों के मन में ये जो भ्रांति है कि साहब ये भारत का घरेलू बना हुआ देसी टीका है, ये कितना इफेक्टिव होगा?
नवल जी, ये बहुत सही प्रश्न आपने उठाया है। बहुत से लोग ये सोचते हैं कि शायद ये तो अफरा तफरी में बनाई हुई ऐसी चीज़ है जिसकी कोई एफिकेसी है नहीं, लेकिन इसकी एफिकेसी बहुत उच्च स्तरीय संस्थाएं हैं, वो टेस्ट करके फिर देती हैं इनको लाइसेंस। ऐसा नहीं है कि कोई कैसे कि कह दे कि साहब ये तो आप लगवा लो सही है। बहुत अच्छे इफ़ेक्टिव वैक्सीन जो कोविशील्ड एंड कोवैक्सीन दोनों हैं, बहुत अच्छे और इफ़ेक्टिव हैं। हालांकि कोवैक्सीन की प्रोडक्शन की जो रेट है वो इंडिया में बहुत कम है और मेनली कोविशील्ड ही उपलब्ध हो रहा है। और आपको ये जानकर खुशी होनी चाहिए कि विश्व के 50 से 60 कंट्री ऐसे हैं जिनमें हमने कोविशील्ड भेजी है और वो बड़े खुशी-खुशी इससे लगा रहे हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि उन देशों के पास में जो दूसरे देशों में बनी हुई है, जैसे रशिया, अमेरिका या ब्रिटेन में बनी हुई वैक्सीन है, वो भी उपलब्ध हो सकती थी, लेकिन उन्होंने इंडिया से ली।
जी।
दो कारण हैं, एफिकेसी भी है और सस्ती भी है उनके लिए भी।
जी जी।
चूँकि ये मास स्केल पर होता है तो कॉस्ट भी बहुत ज़रूरी है।
जी।
इंडिया में अच्छी वैक्सीन बनने का और जल्दी वैक्सीन बनने का इम्पोर्टेंट कारण ये है कि भारत पहले से ही वैक्सीन के क्षेत्र में बहुत अग्रणी देश है और दुनिया की सबसे ज़्यादा वैक्सीन का उत्पादन भारत में ही होता रहा है।
जी।
इसीलिए ये कंपनियाँ इस वैक्सीन को बहुत जल्दी बनाने में सक्षम रहीं।
बिल्कुल, क्योंकि जैसा आपने बताया कि कोरोना से पहले भी विश्व का लगभग 70% वैक्सीन जो है वो भारत में निर्माण होता है। तो ये तो फैक्ट्री है, वैक्सीन सारा दुनिया को जो सप्लाई करते हैं, कोरोना की बात नहीं भी करें तो जितनी भी वैक्सीन बनती है उसका 70% जब हिंदुस्तान में बनता है, तो ये हमारे लिए हिंदुस्तानियों के लिए बहुत गर्व की बात है कि पूरी दुनिया को हम वैक्सीन सप्लाई करते हैं।
हम्म।
और सरकार ने बहुत सारे मित्र देशों को एज ए गिफ्ट भी दिया है और सबसे सस्ती वैक्सीन के विकल्प के रूप में हम अभी नंबर एक हैं दुनिया में। डॉक्टर सिरोही, आप क्या कहना चाहेंगे?
नवल जी, ये जो वैक्सीन है ये मोर देन 90 परसेंट इफेक्टिव है against the serious Covid infection.
जी।
गंभीर कोविड इन्फेक्शन के लिए मोर देन 90 परसेंट, नब्बे परसेंट से भी ज़्यादा इफेक्टिविटी है इसकी।
जी।
जो आपने इफेक्टिविटी की बात पूछी थी तो मैं बता दूँ कि नब्बे परसेंट से भी ज़्यादा इफेक्टिव है सीरियस कोविड इन्फेक्शन के लिए।
जी। मतलब यह है कि अगर कोई व्यक्ति कोरोना वैक्सीन ले लेता है तो उसकी मृत्यु की संभावना बिल्कुल कम है और गंभीर अवस्था में नहीं जाएगा वो।
मृत्यु की संभावनाएं कम हो जाएगी,
तो ये देखिए जीवन रक्षक वैक्सीन हम इसको कह सकते हैं। आपकी बातों से हम इस निष्कर्ष पर निकलें तो ये जीवन रक्षक है, जीवन बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दवाएं हमारे पास में बहुत ज़्यादा नहीं है। तो अब ये एक भ्रांति तो ये थी। अब दूसरी भ्रांति ये है कि साहब वैक्सीन लगाने के बाद में हमें कुछ दुष्प्रभाव हो जाएगा, कुछ साइड इफ़ेक्ट हो जाएंगे, ऐसी बातें निकल करके आ रही हैं। कुछ लोग इस भय की वजह से वैक्सीनेशन करवाने से कतरा रहे हैं। वो लोग या तो लापरवाही में ऐसा कर रहे हैं या अज्ञानतावश ऐसा कर रहे हैं, वो अपने जीवन को खतरे में डाल रहे हैं। तो डॉक्टर तंवर साहब, आप क्या कहना चाहेंगे कि ऐसे लोगों के लिए क्या कहना चाहेंगे?
अभी कोरोना की वैक्सीनेशन हिंदुस्तान के हर हिस्से में, हर एज ग्रुप में, अबव फोर्टी फाइव में और सौ साल से ऊंचे लोगों में भी, हर तरह की बीमारियों में ये बहुत बड़ी संख्या में लग गई और विश्व के बहुत देशों में लग रही है। कहीं से भी कोई भी गंभीर विपरीत असर अब तक नोट नहीं किया गया है। बेहद साधारण मांसपेशी में दर्द, हल्का बुखार आना चौबीस घंटे बाद में, ये तीन से पाँच परसेंट लोगों के बीच में हो रहा है और ये बहुत हल्का सा है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा एक गोली की ज़रूरत पड़ती है। तो इसके किसी भी तरह के साइड इफ़ेक्ट के बारे में किसी को भी भ्रमित होने की कोई ज़रूरत नहीं।
जी बिल्कुल। तो जैसा कि आपको श्रोताओं की जानकारी के लिए बता दूं कि Bikaner ज़िले में अब तक लगभग 2 लाख डोज लगाई जा चुकी है और उसमें से किसी को भी कोई गंभीर असर नहीं हुआ है, जान का खतरा किसी को भी नहीं हुआ है और ज़्यादा भर्ती करने की ज़रूरत किसी को नहीं पड़ी है।
जान हानि
सामान्य हल्का बुखार, दर्द, सर दर्द या बाह में दर्द, तो ये तो देखिए जब हम बच्चों को टीका लगवाते हैं, छोटे बच्चों को सबने लगवाया अपने घर में, उनको बच्चों को भी थोड़ा बहुत दुष्प्रभाव होता है। तो ये ये साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये ये वैक्सीन के इफ़ेक्ट हैं और इसका मतलब ये है कि वैक्सीन असरकारक है, वो बॉडी में जाकर के कुछ असर कर रही है। तो ये जो है वैक्सीनेशन आपने बताया कि बिल्कुल सेफ़ है, तो जो टेस्ट किया है सरकार ने भी पूरी अपनी रिसर्च के बाद में किया है और वैसे भी 18 साल से छोटे बच्चों को अभी जो है ये टीका नहीं लगाया जा रहा है। सेफ्टी प्रोफाइल अभी उसकी नहीं उपलब्ध है इसलिए क्योंकि उस पर रिसर्च होना बाकी है। तो डॉक्टर कोचर, हम ये जानना चाहेंगे कि कुछ लोग जो पहले से बीमारियां जिनको बीपी की है या शुगर की है या हार्ट की बीमारी है, बाईपास की सर्जरी हुई है, या कुछ लोग खून पतला करने वाली दवाइयाँ ले रहे हैं, या जिनको एलर्जी है खाने पीने के आइटम से, दवाइयों से, उन लोगों के मन में ये थोड़ा सा जिज्ञासा रहती है कि क्या वो इंजेक्शन ले सकते हैं, अगर वो लेंगे तो उनके शरीर पे वो क्या असर करेगा या क्या दुष्प्रभाव करेगा। तो कुछ लोग इस वजह से अभी विचार कर रहे हैं कि हम टीका लगाएं या नहीं लगाएं, तो आप क्या कहना चाहेंगे?
नवल जी, बहुत ही वाजिब और उचित क्वेश्चन आपने पूछा है। मेरे पास ज़्यादातर जिन लोगों के फ़ोन आते हैं उसमें सबसे कॉमन क्वेश्चन दो होते हैं। पहला, मेरे को एलर्जी की तकलीफ़ रहती है डॉक्टर साहब, मैं वैक्सीन लगाऊं या नहीं।
जी।
दूसरा कि साहब मेरे फलाना फलाना बीमारी है या स्ट्रोक है या डायबिटीज़ है या हार्ट की तकलीफ़ हुई है और मैं खून पतला करने वाली दवाई ले रहा हूँ, मैं वैक्सीन लगाऊं या नहीं। मैं ये बताना चाहूँगा कि ये दोनों चीज़ें इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन या न लगाने का कारण नहीं है। आपको खाली वैक्सीन खुद के कारण एलर्जी हुई हो तो वैक्सीन नहीं लगानी, और वो हमें तब तक पता नहीं चलेगा जब तक हम पहली खुराक नहीं लगा लें।
जी।
और अच्छी बात यह है कि लगभग दो लाख खुराक हम Bikaner में लगा चुके हैं और किसी को एलर्जी नहीं हुई। इसका मतलब ये बहुत ही सुरक्षित वैक्सीन है और किसी भी तरह की एलर्जी से ग्रसित व्यक्ति इसको लगा सकता है। ये तो पहली बात हुई। दूसरी चीज़ है, सबके मन में यह है कि खून पतला करने की दवाई ले रहे हैं और इसको लेने से कई रक्त विकार हो सकते हैं या ब्लीडिंग हो सकती है। ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर किसी को रक्त विकार इतना ज़्यादा हो कि सिंपल नीडल इंजरी यानी सुई लगने से ही खून बहना रुके नहीं, तो ही उसको वैक्सीन नहीं लगाना है, जैसा कि आज तक किसी में देखने को मिला नहीं है।
जी।
इसलिए ये मान सकते हैं कि सभी व्यक्ति किसी भी बीमारी से ग्रसित हैं वो सुरक्षित हैं और लगा सकते हैं, बशर्ते कि वो अभी इतने गंभीर हों और अस्पताल में एडमिट हों और उनके किसी तरह के ऐसे इलाज हों जिससे उनका जान का खतरा तुरंत ही है, तो उस समय न लगाना ही उचित होगा।
जी। जी जी। जी जी। पैंतालीस से साठ वर्ष के जो लोग हैं, जो कोमॉर्बिड हैं, चाहे वो कैंसर पेशेंट हैं, चाहे वो बीपी शुगर है, हाइपरटेंशन है, एंजाइना है, बाईपास सर्जरी हुई है, तो उन सब लोगों के लिए सरकार ने खुद ने बीस बीमारियां तय की है कि इनको लगाना है क्योंकि वो हाई रिस्क है, उनकी इम्यूनिटी कमज़ोर हो सकती है, उनको कोविड बीमारी हुई तो खतरा ज़्यादा होगा, तो इसलिए वो वैक्सीन करा के अपने आप को प्रोटेक्ट करें।
हाँ। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
क्योंकि देखिए क्या है कि जब बीमारी फैलेगी तो उन लोगों को गंभीर अवस्था होगी जो हाई रिस्क हैं, चाहे वो बुजुर्ग हैं, चाहे पहले से बीमार हैं, तो उन्हें हमें पहले प्रोटेक्ट करना है।
बिल्कुल आपका सही है।
सरकार ने इसीलिए उनकी प्राथमिकता पहले तय की है कि वो पहले बचें, क्योंकि जो युवा वर्ग है वो तो वैसे भी तुलनात्मक रूप से बुजुर्गों की तुलना में या बीमारियों की तुलना में खुद सुरक्षित रहेगा, उन्हें ज़्यादा गंभीर अवस्था नहीं होगी, इसलिए सरकार ने उन्हें अभी प्राथमिकता पे नहीं रखा है। डॉक्टर सिरोही, आप कुछ कहना चाहते
मैं ये कहना चाह रहा कि जो ऑलरेडी बीमार व्यक्ति है उसमें अगर कोविड हो जाता है तो उसमें सीवियरिटी होने की, कोविड सीवियर होने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है।
हैं? जी।
दूसरी बात, अगर उस व्यक्ति को कोविड हो गया तो उसको फिर हमें, आपको पता है जो पहले से बीमार व्यक्ति है उसको बचाना, उसका इलाज करना, उसकी बहुत बड़ी दिक्कत होती है। तो ऐसे व्यक्ति को इसलिए लगाना ज़रूरी है क्योंकि आपने सबने, हमने सबने देखा है कि वैक्सीन का इटसेल्फ कोई बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं है, एक दो दिन बुखार, खांसी, जुकाम वगैरह के अलावा और कुछ साइड इफेक्ट नहीं है। तो उस व्यक्ति को लगाना ज़्यादा समझदारी की बात है बनस्पत की उसको नहीं लगाना।
जी, मतलब अब मतलब यह है कि तराजू के दोनों पलड़ों में अगर हम एक तरफ बीमारी कोविड को रखें और एक तरफ वैक्सीनेशन के साइड इफेक्ट को रखें तो हमेशा पलड़ा भारी ये रहेगा कि आपको वैक्सीनेशन करवाना ही है। तो अब आप ये श्रोताओं को आप क्या संदेश देना चाहेंगे कि वैक्सीनेशन के बारे में?
मैं एक और बात कहना चाहूँगा कि सरकार ने सभी सेंटर्स पे बहुत ही अच्छी व्यवस्था की हुई है और वहाँ आधा घंटा मरीज को बैठा के रखा जाता है और अगर किसी को कोई साइड इफेक्ट होता है उससे बचाव के भी सभी तरह के उपाय किए हुए हैं।
जी।
बाकायदा एक टीम भी बनाई हुई है, जो भी किसी भी व्यक्ति को कोई एडवर्स इफेक्ट होता है इम्यूनाइजेशन से तो उससे बचाव के लिए भी एक टीम बनी हुई है। तो किसी तरह का किसी को कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, पूरी तरह से सुरक्षा के सारे उपाय हैं और वैक्सीन इटसेल्फ अपने आप में बहुत ही सुरक्षित है। आप सभी लगवाएं।
डॉक्टर कोचर।
बिल्कुल, मैं सिरोही साहब की बात से सहमत हूँ। वैसे ही वैक्सीन सुरक्षित है और इससे कभी कोई मेजर साइड इफ़ेक्ट हुए नहीं है, फिर भी कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उसके लिए तुरंत होने वाले साइड इफ़ेक्ट के लिए वहाँ आधा घंटा ऑब्जर्वेशन में रखते हैं, उस समय इलाज किया जा सकता है। उसके अलावा बाद में भी कुछ होता है तो एक हेल्पलाइन नंबर हर ज़िले में हर जगह दिया गया है, उस पर कॉन्टैक्ट करके तुरंत आप परामर्श ले सकते हैं और इलाज ले सकते हैं। गंभीर साइड इफ़ेक्ट दो लाख डोज में एक भी नहीं हुआ है।
कोरोना वैक्सीन पूर्णतया सुरक्षित और पूर्णतया प्रभावी है। कोरोना के दुष्प्रभाव जो आर्थिक, सामाजिक, शैक्षणिक हर तरह के पड़े हैं, उनको रोकने के लिए मात्र और मात्र हमारे पास दो ही उपाय हैं, जिसमें सबसे सही उपाय है वैक्सीनेशन, दूसरा है सुरक्षा, सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क। इसको अपनाना इस महामारी के सारे दुष्प्रभावों को रोकने के लिए अत्यंत आवश्यक है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। तो श्रोताओं, आपने आज इस परिचर्चा का लाभ लिया और हमारे विषय विशेषज्ञों ने बहुत अच्छी जानकारी आप लोगों को उपलब्ध करवाई। तो संदेश आप लोगों के लिए ये है कि जो भी योग्य उम्र के व्यक्ति हैं उन्हें वैक्सीनेशन करवाना चाहिए। हमारी सरकार ने बहुत अच्छी व्यवस्थाएं अस्पताल में की है। सरकारी अस्पताल में आप निःशुल्क टीका का लाभ ले सकते हैं और कुछ निजी अस्पताल शहर में चयनित है जहाँ पे ढाई सौ रुपये देकर आप लगवा सकते हैं। और वहाँ पर वैक्सीनेशन सेंटर पे एक चिकित्सक की व्यवस्था होती है, कंट्रोल रूम होता है। ये सारी व्यवस्थाएं आपकी सुविधाओं के लिए, इसका लाभ उठाएं। तो चर्चा समाप्त करने से पहले कुछ लयबद्ध शब्दों में श्रोताओं से मैं कुछ कहना चाहूँगा। साठ से बड़े हो तो बड़प्पन दिखाना है, पैंतालीस से बड़े बीमार हो तो कदम बढ़ाना है, हेल्थ केयर वर्कर हो तो जिम्मेदारी निभाना है, फ्रंट लाइन वर्कर हो तो श्रीमान आगे आना है। समझदारी इसी में है कि कोरोना टीका लगवाना है। न सिर्फ खुद को बल्कि पूरे समाज को बचाना है। माता पिता पड़ोसी रिश्तेदारों को भी बुलाना है। लापरवाही आलस भ्रांति को दूर भगाना है। खुद भी जागो और दूसरों को भी जगाना है। समझदारी इसी में है कि कोरोना टीका लगवाना है। बहाने बनाकर खुद को ही बेवकूफ़ बनाना है। निःशुल्क टीकाकरण सुविधा का लाभ उठाना है। सामाजिक दूरी, मास्क को फिर से अपनाना है। कोरोना के लिए फिर से रास्ता नहीं बनाना है। समझदारी इसी में है कि कोरोना टीका लगवाना है। सरकार प्रशासन के प्रयासों को सहारा लगाना है। कोरोना को हराना और देश को जिताना है। वो खतरनाक पुराना मंजर फिर से नहीं दोहराना है। मुश्किल से आगे बढ़े हैं, फिर से पीछे नहीं जाना है। समझदारी इसी में है कि कोरोना टीका लगवाना है। हाँ भाई हाँ, आपको, मुझको, हम सबको लगवाना है। धन्यवाद।
धन्यवाद नवल जी।